Hey guys, what's up? कैसे हो आप लोग? पूरे जोश के साथ तैयार? Let me hear it. How's the josh? How's the josh? जय हिंद, जय हिंद। Good, very good. कल हम लोगों ने जो direction sense test में किया और उसका जो हम लोगों ने होमवर्क दिया, I hope आप सब लोग उसका होमवर्क कर चुके हो और मैं ये भी उम्मीद करता हूं कि आपको किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व करने में कोई दिक्कत नहीं आई होगी। आज हमारे पास बहुत बड़े-बड़े राज खुलने वाले हैं, हम लोग बहुत बड़ी-बड़ी गुत्थियां सॉल्व करने वाले हैं और आज हम कैटेगरी टू टाइप के क्वेश्चंस करने वाले हैं। वो क्या है अभी हम लोगों को धीरे-धीरे पता चल जाएगा। और आज एक और बहुत बड़ा राज खुलेगा कि सर कल जो आप इतना बड़ा उसको इशू बना रहे थे कि देखो इस क्वेश्चन में डिस्टेंस दिया हुआ है, देखो सब कैटेगरी ही टू बना दिया आपने, डिस्टेंसेस दिए हुए हैं, तो उसकी इंपॉर्टेंस, उसका सिग्निफिकेंस क्या है। ठीक है, तो हम लोग आज से शुरू करते हैं कैटेगरी टू टाइप के क्वेश्चंस। तो सब लोग अपनी अपनी नोटबुक्स में हेडिंग डालेंगे, कैटेगरी टू टाइप क्वेश्चंस। ठीक है, और इसमें क्या कैटेगरी का नाम क्या है ये अभी हम लोगों को पहला क्वेश्चन पढ़ते ही पता चल जाएगा। ठीक है, इसके अंदर सब कैटेगरी वन वही रहेगी, सब कैटेगरी वन वही रहेगी, distances not given. Sub category one इसमें वही रहेगी, डिस्टेंसेस नॉट गिवन। ठीक है, तो चलो सर शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन पे आओ, क्वेश्चन नंबर नाइन पे आओ। क्वेश्चन नाइन देखो, from her home Prerna wishes to go to school. ठीक है, घर से स्कूल जाना चाहती है बच्ची, कोरोना है मत जा। From home, she goes towards north and then turns left and then turns right and finally she turns left and reaches school. In which direction is her school situated with respect to her home? ये कौन सी बात होती है? In which direction is her school situated with respect to her home? इसके बारे में तो हम लोगों ने कल तक बात की ही नहीं थी। हम लोगों ने कल तक जितने भी क्वेश्चंस किए थे उन सब में ये हो रहा था कि बताओ वो अभी कौन सी डायरेक्शन में फेस करके मूव कर रहा है, या वो अभी कौन सी डायरेक्शन में फेस करके खड़ा है, या वो अभी कौन सी डायरेक्शन में फेस करके बैठा है। कल तक हम लोग जो क्वेश्चंस कर रहे थे वो सारे के सारे इसमें थे कि in which direction is he facing now. लेकिन आज ये जो सेकेंड कैटेगरी है वो ये है कि आपका जो एंडिंग पॉइंट है वो आपके स्टार्टिंग पॉइंट से कौन सी डायरेक्शन में है, आपका जो एंड पॉइंट है वो आपकी स्टार्टिंग डायरेक्शन, स्टार्टिंग पॉइंट से कौन सी डायरेक्शन में है। देखिए, घर से चली कुछ दूर चली, घर से निकली कुछ दूर चली, रास्ते में पड़ा इसका स्कूल। ठीक है, तो घर से चली कुछ दूर चली, रास्ते में पड़ा स्कूल। बताओ स्कूल घर से कौन सी डायरेक्शन में है, स्कूल जो है वो घर से कौन सी डायरेक्शन में है। तो ठीक है सर, आइए इसको शुरू करते हैं। करेंगे वैसे ही, करेंगे बिल्कुल वैसे ही जैसे हम लोगों ने कल तक सारे क्वेश्चंस किए थे। कंपास है, डायग्राम बनाएंगे, डायग्राम बनाने के बाद हम लोग इन्फ्रेंस, कंक्लूजन्स ड्रॉ करेंगे। From her home she goes towards north. ठीक है, from her home she goes towards north, ये है इसका घर, यहां से नॉर्थ चली, ठीक, यहां से नॉर्थ की तरफ चली and then turns left. Okay, ऐसे जा रही है, लेफ्ट ऐसे होगा तो ठीक है, then turns left, बहुत अच्छी बात है, एंड then turns right, तो अभी ऐसे आ रही है, राइट ऐसे होगा, तो राइट ऐसे होगा, and finally she turns left. अच्छा, अभी ऐसे जा रही है, अभी ऐसे जा रही है तो लेफ्ट ऐसे होगा, तो finally turns left and reaches school. Okay, and reaches school. यहां है इसका घर, यहां है इसका स्कूल, ठीक, कोई दिक्कत? पक्का? यहां है इसका घर, यहां है इसका स्कूल। क्वेश्चन कह रहा है बताओ school is in which direction from home. School घर से कौन सी डायरेक्शन में है? तो सर आप देख सकते हो कि जो स्कूल है आपका वो घर से इस डायरेक्शन में है, जो स्कूल है वो घर से इस डायरेक्शन में है, और ये वाली डायरेक्शन कौन सी होती है? कंपास में देखो, नॉर्थ वेस्ट, ये डायरेक्शन होती है नॉर्थ वेस्ट। तो हर क्वेश्चन अब हम लोग इसी कैटेगरी का करेंगे कि जो एंड पॉइंट है वो स्टार्टिंग पॉइंट से कौन सी डायरेक्शन में है। और आप देख सकते हो करना कुछ नहीं है, वही डायग्राम्स बनाने हैं और हमें इस पॉइंट और इस पॉइंट के बीच में डायरेक्शन निकालनी है, ठीक है। ये जगह यहां से किस डायरेक्शन में है? इस डायरेक्शन में है। ये डायरेक्शन कौन सी होती है? ये डायरेक्शन कौन सी होती है? ये डायरेक्शन होती है नॉर्थ वेस्ट, ठीक है। अगर मान लो पूछता कि घर स्कूल से कौन सी डायरेक्शन में है, तो इस डायरेक्शन में है, और ये डायरेक्शन कौन सी है? साउथ ईस्ट, ठीक है। अभी पॉइंट ऑफ व्यू भी डिपेंड करता है, पॉइंट ऑफ व्यू से, से भी फर्क पड़ता है, मिट जाओ भाई, पॉइंट ऑफ व्यू से भी फर्क पड़ता है, ठीक है। इसने स्कूल की डायरेक्शन पूछी है फ्रॉम होम, तो स्कूल, स्कूल फ्रॉम होम इस डायरेक्शन में है, लेकिन होम फ्रॉम स्कूल इस डायरेक्शन में है, ठीक है। तो इसने स्कूल फ्रॉम होम पूछा है, तो school from home is in the north west direction. हमारा आंसर होना चाहिए ऑप्शन बी। क्वेश्चन 9 का आंसर चेक करें, ऑप्शन बी ही हमारा आंसर है। बल्ले बल्ले हो गई रे, ठीक। नेक्स्ट आ जाओ क्वेश्चन नंबर 39 पे। क्वेश्चन 39 देखा जाए, ये रहा। If Ahmed travels towards north from his house, then to the left, then to south, covering equal distances in each direction to reach Sohan's house, in which direction is Ahmed's house now? अब देखो, अब स्टार्टिंग पॉइंट पूछ ली कि स्टार्टिंग पॉइंट अब कौन सी डायरेक्शन में है, ठीक है। पहले एंड पॉइंट पूछा था, अब पूछा है कि स्टार्टिंग पॉइंट कौन सी डायरेक्शन में है, ठीक। तो क्वेश्चन नंबर 39 हम लोग यहां कर लेते हैं, क्वेश्चन 39, ठीक। जिस तरह से आप लोग कल मेरे से पहले सॉल्व किए जा रहे थे और आंसर्स दिए जा रहे थे, I hope वही जोश आज भी बरकरार रहेगा। Ahmed travels towards north from his house, ये है अहमद का हाउस, ठीक, ये है अहमद का हाउस, ये यहां से नॉर्थ चला, ये यहां से नॉर्थ में चला, देन टू लेफ्ट, उसके बाद ये अपने लेफ्ट में मुड़ा, ऐसे जा रहा है तो इसका लेफ्ट ऐसे होगा, तो ये अपने लेफ्ट में मुड़ा, ठीक। देन टू साउथ, अच्छा अब सीधा दे दिया है साउथ, अपना लेफ्ट राइट कुछ नहीं बताया हुआ है, ठीक है। तो साउथ, साउथ तो नीचे होता है, साफ साफ डायरेक्शन मेंशन कर दिया है, ठीक है। ये नहीं बोला है कि लेफ्ट मुड़ा है या राइट मुड़ा है, साफ साफ इसने डायरेक्शन मेंशन कर दिया है। जहां पर भी था, now he has moved towards south and started walking in the southern direction, ठीक। तो साउथ डायरेक्शन तो ये होती है। इक्वल डिस्टेंस चला, ये भी तो लिखा हुआ था, covering equal distances in each direction, covering equal distances in each direction. अच्छा तो ये वाली जो लाइन है ये थोड़ी सी छोटी कर देते हैं, पिताजी की पतलून एक बिलांग छोटी कर दो, ठीक है। और अब ये वापस इस डायरेक्शन में इक्वल डिस्टेंस इसने कवर किया, वापस इक्वल डिस्टेंस इसने कवर किया, ठीक है। तो जिस डायरेक्शन में नॉर्थ में गया था उसी डायरेक्शन में वेस्ट में गया, और उसी डायरेक्शन में अब सा-, उ, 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 जित, जितना डिस्टेंस इसने नॉर्थ में कवर किया था उतना ही डिस्टेंस इसने वेस्ट में कवर किया, और उतना ही डिस्टेंस इसने अब साउथ में कवर कर लिया। टू रीच सोहन्स हाउस, और यहां पर आ गया, यहां पर आ गया सोहन्स हाउस, यहां पर आ गया Sohan's house. In which direction is Ahmed's house now? तो अहमद का घर तो ये है, ठीक है। अब देखो ये है सोहन का घर, ये है अहमद का घर, ठीक। तो Ahmed's house is in the east direction, इसको मैं डॉटेड लाइन से दिखा देता हूं। Ahmed's house is in the east direction, ठीक है, इस डायरेक्शन में है, तो Ahmed's house is in the east direction. 39 का आंसर होना चाहिए ऑप्शन ए, 39 का आंसर है ऑप्शन ए। बल्ले बल्ले। आ जाओ क्वेश्चन नंबर 28 पे। क्वेश्चन 28, क्वेश्चन 28 पढ़ो sir. A walks southwards then turns right then left and then right, ठीक है। In which direction is he from the starting point? तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ए वॉक्स साउथवर्ड्स, पहले ये साउथ में चला, सपोज ये है इसका स्टार्टिंग पॉइंट, ये है इसका स्टार्टिंग पॉइंट, ठीक। अब ये साउथ में चला, ठीक, साउथ हमने चला दिया इसको। उसके बाद देन टर्न्स राइट, ओके, अब ये ऐसे आ रहा है तो इसका राइट ये होगा, लेफ्ट ये होगा। राइट में मुड़ा है तो हमने इसको राइट में मूव करा दिया, हमने इसको राइट में मूव करा दिया। देन लेफ्ट, देन लेफ्ट, अब ये ऐसे जा रहा है तो इसका लेफ्ट ये होगा और इसका राइट ये होगा, ठीक। तो अब ये लेफ्ट में मूव करा, लेफ्ट में हमने इसको मूव करा दिया। एंड देन राइट, अब हमने इसको राइट में मूव कराया, तो अब ये ऐसे जा रहा है तो इसका राइट ये होगा, तो इसको हमने राइट में मूव करा दिया, ठीक।
In which direction is he from the starting point? अच्छा, स्टार्टिंग पॉइंट ये है, स्टार्टिंग पॉइंट ये है, ये अभी यहां पर है, तो he is in the कौन सी डायरेक्शन आप बताओ? ये वाली डायरेक्शन कौन सी होती है? ये वाली डायरेक्शन होती है सर साउथ वेस्ट डायरेक्शन, ठीक है ना। ये जो टेढ़ी वाली नीचे इस तरह से जा रही होती है, आपको कैसे दिखाऊं, ऐसे दिखाऊं, ऐसे, ठीक है। तो ये वाली जो डायरेक्शन होती है इसको हम लोग बोलते हैं south west direction, right. Answers देखें, ओ साउथ, ईस्ट, वेस्ट और नॉर्थ। अब इसमें आप लोग वेस्ट पे क्लिक करोगे, वेस्ट पे टिक करोगे, क्लिक नहीं, वेस्ट पे टिक करोगे या सर्कल लगाओगे या साउथ पे सर्कल लगाओगे? सर इस पे आप लोग साउथ पे सर्कल लगाओगे, इस पे आप लोग साउथ पे सर्कल लगाओगे। ये साउथ भी हो सकता है, वेस्ट भी हो सकता है, लेकिन डोमिनेंटली ये साउथ में है, ठीक है, क्योंकि ये पहले ही नीचे आ रहा है, इसने पहले ही नीचे आना शुरू कर दिया। अगर ये इस टाइप से चल रहा होता, यहां पर होता, तब हम लोग वेस्ट बोलते इसको, ठीक है। तो सर यहां पर है तो एक तरह से साउथ वेस्ट, सर क्या है? कोई दिक्कत नहीं है, इसमें ना आप कुछ कर सकते हो ना मैं कुछ कर सकता हूं। ऑप्शंस में कहीं पर साउथ वेस्ट दिया है, नहीं दिया है। एग्जाम में यही वाला क्वेश्चन उठ के आ गया तो आप क्या करोगे? वेस्ट या साउथ में कंफ्यूज होते रहोगे? नहीं ना। तो आपको क्या करना चाहिए? आपको साउथ मार्क करना चाहिए। सर लेकिन साउथ मार्क करने का एक वैलिड रीजन तो बता दो, एक वैलिड रीजन बता दो कि इसमें साउथ क्यों मार्क करना चाहिए, जब जितना वेस्ट है उतना ही साउथ है, तो why should be mark south? Sir एक बहुत ही तगड़ा वैलिड रीजन मैं देने वाला हूं, और वो वैलिड रीजन ये है कि इसका जो आंसर है, कहां गया इसका आंसर? इसका जो आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए। इसका जो आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, ठीक। और ऑप्शन नंबर ए क्या है? साउथ। सर ये कौन सी बात होती है? यही बात होती है, और यहीं पर स्टूडेंट्स परेशान हो जाते हैं, झगड़ा करने लगते हैं, दिमाग लगाते रहते हैं, परेशान होते रहते हैं, और एग्जाम ओरिएंटेड प्रिपरेशन से उनका दिमाग एकदम हट जाता है, ठीक। कल भी हम लोगों ने एक क्वेश्चन किया था, क्वेश्चन नंबर 52। कल भी हम लोगों ने एक क्वेश्चन किया था, क्वेश्चन नंबर 52, जिसमें आंसर ए दिया हुआ था, लेकिन मैंने बताया था कि उसका आंसर सी है, ठीक है, क्योंकि वो एक मिसप्रिंट था, वो एक मिसप्रिंट था, इसको हम लोग ठीक कर सकते हैं। अभी आज की हमारी सिचुएशन ही अलग है। आज की हमारी सिचुएशन ये है कि सर इन चारों में से, इन चारों में से कोई भी आंसर सही है ही नहीं, इन चारों में से कोई भी आंसर सही है ही नहीं, ठीक है। तो अगर सारे ही आंसर्स गलत हैं तब हम क्या करें? तब हम वो करें जो institute of chartered accountants of India recommend कर रहा है। और institute of chartered accountants of India कह रहा है साउथ मतलब साउथ।
नहीं रास आ रही सर बात, कोई बात नहीं सर। इसमें सिंपल सी चीज होती है, लाइफ में किसी भी एग्जाम में अगर आप प्रिपेयर करोगे, लाइफ में, मैं सिर्फ CA के एग्जाम की बात नहीं कर रहा हूं, लाइफ में किसी भी एग्जाम के लिए अगर आप प्रिपेयर करोगे तो ऑलवेज थिंक कि जो हमारी एग्जामिनिंग बॉडी है वो क्या चाहती है। ये जो इतने सब चलता रहता है ना कि मेरा आंसर सही तो है, इंस्टीट्यूट ने गलत दे दिया, इंस्टीट्यूट ने मार्किंग गलत की, ठीक है, इंस्टीट्यूट कई बार गलत मार्किंग करता है, ठीक है, लेकिन क्या होता है कि हमारी ईगो आगे आ जाती है, हमारी ईगो आगे आ जाती है कि हम गलत को गलत क्यों बोलें, हम तो सही चलेंगे भले ही इंस्टीट्यूट गलत हो। नहीं, you land nowhere. Institute ने अगर साउथ बोला है तो आंसर साउथ है, वो जैसे मुन्ना भाई में होता था ना, ठीक है, इंस्टीट्यूट ने बोला साउथ तो मतलब साउथ। इस टाइप के कई सारे हमारे सिलेबस में एम्बिग्यूअस क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है। आई एम सो ग्लैड ये सेकंड क्लास में ही निकल के आ गया है। इस टाइप के कई सारे एम्बिग्यूअस क्वेश्चंस हमारे सिलेबस में होते हैं। तो ऐसे में आपका काम सिर्फ इतना होता है कि आप उसकी एम्बिग्यूइटी को एक्सेप्ट करो, उसकी एम्बिग्यूइटी को इग्नोर करो और जो इंस्टीट्यूट चाह रहा है आप उस हिसाब से प्रिपेयर करो, ठीक है। जिसने इसका आंसर याद किया हुआ होगा उसको तो एग्जाम में मार्क्स मिल जाएंगे, लेकिन जो अपनी ईगो में आके इसका आंसर छोड़ के आएगा कुछ नहीं होगा, ठीक है। तो इसका आंसर है साउथ। इस क्वेश्चन को मार्क करो, लिखो एम्बिग्यूअस। इस क्वेश्चन को मार्क करो, लिखो एम्बिग्यूअस, और साथ ही साथ इस क्वेश्चन को लिखो इंपॉर्टेंट, ठीक। और इसका आंसर होगा साउथ, राइट। तो अब हम लोग अपनी पहली कैटेगरी का नाम लिख लेते हैं और पहली सॉरी दूसरी कैटेगरी का नाम लिख लेते हैं, और दूसरी कैटेगरी का नाम है डायरेक्शन फ्रॉम द स्टार्टिंग, इसको ऐसे करें, direction from starting point, direction from starting point, ये है हमारी दूसरी कैटेगरी, ठीक है। पहली कैटेगरी थी कि in which direction is he facing now, ठीक है, facing which direction is he facing now, ये हमारी पहली कैटेगरी थी। दूसरी कैटेगरी थी direction from the starting point, ठीक है। और और आज ही हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर 28 देखा जिसका जिसमें कोई भी आंसर पूरी तरह से सही नहीं है, इसका आंसर आर्ग्यूएबल है। कोई कोई लोग कह सकता है कि नहीं साउथ डोमिनेंट है, कोई कह सकता है नहीं वेस्ट डोमिनेंट है। मुझे भी लगता है साउथ डोमिनेंट है, आपको हो सकता है लगता है वेस्ट डोमिनेंट हो। इसमें हम लोगों को बहस करने का कोई फायदा नहीं है, कोई मतलब नहीं है। इस टाइप की कोई भी एम्बिग्यूअस क्वेश्चन अगर आपके करियर में, आपके सिलेबस में आएगा तो all you have to do is memorize the answer which is given by the institute, क्योंकि इंस्टीट्यूट सर यहीं से उठा के क्वेश्चन दे देगा। हाँ, अगर एग्जाम में इंस्टीट्यूट ने यहां पर साउथ वेस्ट लिखा होगा तो ऑब्वियसली आप साउथ वेस्ट मार्क करोगे, ठीक है। एग्जाम में अगर ऑप्शंस में इंस्टीट्यूट ने इसको ठीक कर दिया, south west, north east, north west, north west दिया, तब आप साउथ वेस्ट मार्क करोगे। लेकिन अगर एग्जाम में ऑप्शंस यही आए then you will mark south, right. ठीक है सर। तो अब हमारे जो दूसरी कैटेगरी की पहली सब कैटेगरी थी डिस्टेंसेस not given, ये भी हमारा पूरा हो चुका है। Now we'll start with the sub category number 2, जिसमें डिस्टेंसेस हमारे पास दिए होते हैं। सब category 2 distances given, ठीक है, सब कैटेगरी 2 डिस्टेंसेस गिवन। इसमें आप लोग आ जाओ क्वेश्चन नंबर 10 पे, क्वेश्चन 10 पे आओ। देखिए सर, देखिए, a child walks 25 feet towards north, turns right and walks 40 feet, turns right again, walks 45 feet, he then turns left and walks 20 feet. ठीक है, he turns left again and walks 20 feet. Finally, he turns to his left and walks another 20 feet. In which direction is a child from his starting point? हम लोग करेंगे बिल्कुल वैसे ही, ठीक है। A child walks 25 feet towards north, ठीक, 25 feet towards north, ठीक है। तो मैं इस वाले डिस्टेंस को 5 मान लेता हूं, तो 1 2 3 4 5, this is 25, 25 feet, 25 feet towards north. Turns right and walks 40 feet, turns right and walks 40 feet, तो राइट मतलब यहां पर मुड़ेगा और अंदाजे से मैं इसको थोड़ा बड़ा बनाऊंगा तो ये हो जाएगा 40 फीट, ठीक, ये हो गया 40 feet. Turns right again and walks 45 feet, turns right again and walks 45 feet. तो अब देखो यहां तक तो 25 फीट है, ठीक है, यहां तक 25 फीट है, हमें 20 फीट और बनाना है, हमें 20 फीट और बनाना है, ठीक है। मैंने एक लाइन को, मैंने सॉरी मैंने इस वाले डिस्टेंस को 5 माना था, ठीक है, अभी मुझे 20 बनाना है, मतलब मैं 4 लाइंस तक और नीचे लाइन खींचूंगा, तो ये हो गया 1 2 3 4, ठीक है, यहां तक। तो ये आ गया आपका, ये पूरा जो डिस्टेंस है, ये पूरा जो डिस्टेंस है ये है 45 फीट, ये पूरा डिस्टेंस आपका 45 फीट। आगे देखो, he then turns left and walks 20 feet, फिर अपने लेफ्ट में मुड़ा और 20 फीट तक चला, ठीक। अब ये ऐसे आ रहा है, इसका राइट ये होगा, लेफ्ट ये होगा, ठीक। लेफ्ट में ये 20 फीट तक चला है, तो ठीक है, आ जाओ, इसको हम लोग थोड़ा सा इधर कर देते हैं, ठीक। और अब इसको हम चलाते हैं अपने लेफ्ट में 20 फीट, 20 फीट ये ऐसे चला है। उसके बाद he turns left again and walks 20 feet। अच्छा, he turns left again and walks 20 feet, ठीक है भाई, इसका लेफ्ट ये है और 20 फीट यहां तक होगा, ठीक है, 20 फीट यहां तक होगा।
20 feet. उसके बाद finally he turns to his left and walks another 20 feet. Finally he turns to his left and walks another 20 feet. तो he wa-, turns to his left and walks another 20 feet. तो ये यहां पर आके रुका है सर, ये यहां पर आके रुका है। I hope you are understanding. क्योंकि ये वाला डिस्टेंस 20 फीट था, क्योंकि ये वाला डिस्टेंस 20 फीट था और यहां पर भी इसने 20 फीट ही कवर किया है, तो ये वाला डिस्टेंस होगा 20 फीट और इसका जो एंडिंग पॉइंट है वो है यहां पे, इसका एंडिंग पॉइंट है यहाँ पे। अब अगर हमसे पूछा जा रहा है कि बताओ वो अपनी स्टार्टिंग पोजीशन से कौन से पॉइंट पे है, तो हम एकदम क्लियरली बता सकते हैं कि वो ईस्ट डायरेक्शन में है, कि वो ईस्ट डायरेक्शन में है। अगर इन डिस्टेंसेस को हमने इग्नोर किया होता, अगर इन डिस्टेंसेस को हमने इग्नोर किया होता तो आपका पॉइंट हो सकता है इधर आता, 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 हो सकता है कहीं भी आ, हो सकता है इधर आ जाता। तो अगर आपने इन डिस्टेंसेस को इग्नोर किया होता तो आपका आंसर सही आ ही नहीं सकता था, क्योंकि आपने डिस्टेंसेस को दिमाग में रखा, आपने उसके अकॉर्डिंगली आंसर, अ, उसके अकॉर्डिंगली डायग्राम बनाया, इसलिए एकदम प्रिसाइजली आपका यहां पर आके, क्योंकि क्या ये, ये 20 फीट अगर आप इसको इग्नोर कर देते, हो सकता है आप इतना मान लेते 20 फीट, तो यहां पर आता आपका, यहां पर आके एंडिंग पॉइंट खत्म होता, आप कहते कि अरे ये तो नॉर्थ ईस्ट में, सॉरी नॉर्थ वेस्ट में, सॉरी साउथ वेस्ट में, ठीक है, आप कहते अरे ये क्या बोल रहा हूं मैं, साउथ ईस्ट, ठीक है, ये वाली डायरेक्शन तो साउथ ईस्ट हो जाती है, ठीक। अगर आपका पॉइंट यहां पर आता तो आप कह देते साउथ ईस्ट में, ठीक है। अगर आपका 20 फीट यहां पर होता, आपकी एंडिंग यहां पर होती, आप कहते ये तो नॉर्थ ईस्ट में है, ठीक है। इसलिए स्केल और ये सारी चीजें दिमाग में रखनी बहुत जरूरी होती हैं। यही बात थी कि कल से मैं आप लोगों को प्रैक्टिस करा रहा था कि जहां पर भी डिस्टेंसेस हो आप एक स्केल इमेजिन करके अपने डायग्राम्स बनाओ, राइट सर। तो अब आगे चलते हैं सर, आते हैं क्वेश्चन नंबर 12 पे। क्वेश्चन नंबर 12 देखो, K is a place which is located 2 kilometers away in the northwest direction from the capital P. R is another place that is located 2 kilometers away in the southwest direction from K. M is another place that is located 2 kilometers away in the northwest direction from R. T is yet another place that is located 2 kilometers away in the southwest direction from M. In which direction is T located in relation to P? Sir ये तो कुछ भी समझ में नहीं आया। कोई बात नहीं सर, बहुत आराम से हमें सब कुछ समझ में आएगा। ये है क्वेश्चन 12। अब, अब बहुत ज़्यादा कुछ समझने वमझने का है नहीं, अब जितने भी पॉइंट्स थे वो सारे के सारे मैं आपको समझा चुका हूँ। एक गलत आंसर वाला एक एम्बिग्यूअस क्वेश्चन भी हमारे सामने आ चुका है, डिस्टेंसेस की इंपॉर्टेंस भी मैं आपको समझा चुका हूँ। अब हम लोग बहुत तेजी से क्वेश्चंस को करने वाले हैं। तो देखो, K is a place which is located 2 kilometers away in the northwest direction from capital P. तो suppose this is capital P, ठीक है, suppose this is capital P। अब नॉर्थ वेस्ट यहां पर कहीं होगा, ठीक है, तो 2 kilometers in the north west direction ये रहा K, ठीक। अच्छा, ये रहा K, P से नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन 2 किलोमीटर्स, ठीक। उसके बाद क्या कह रहा है, R is another place that is located 2 kilometres away in the south west direction from K। अच्छा, R is another place that is located 2 kilometres away in the south west direction from K। K ये रहा, ठीक। अब K का ये देखो, K का नॉर्थ ये, K का साउथ ये, K का वेस्ट ये, तो K का साउथ वेस्ट डायरेक्शन ये होगा, ठीक है। K का साउथ वेस्ट डायरेक्शन यहां पर होगा। अब हमें K के पॉइंट ऑफ व्यू से साउथ वेस्ट डायरेक्शन लेना है, तो ठीक है सर, ये तो है ही, और K का साउथ वेस्ट डायरेक्शन ये है, और यहाँ पर कौन है, R, यहाँ पर है R, तो ये 2 किलोमीटर्स, ये 2 किलोमीटर्स। उसके बाद M is another place and that is located 2 kilometers away in the northwest direction from R. अब R के पॉइंट ऑफ व्यू से नॉर्थ वेस्ट देखो, तो R के पॉइंट ऑफ व्यू से नॉर्थ वेस्ट आपका ये आ जाएगा, और ये हो जाएगा आपका M, ये हो जाएगा आपका M, ठीक। अब आगे T is yet another place, T is yet another place that is located 2 kilometers away in the southwest direction from M. अब M के पॉइंट ऑफ व्यू से साउथ वेस्ट आपका ये आ जाएगा, ठीक है। M के पॉइंट ऑफ व्यू से साउथ वेस्ट आपका ये आ गया, और ये है T, ये है T। In which direction is T located in relation to P? T ये है, P ये है, तो T P के रिलेशन में वेस्ट डायरेक्शन में है। T जो है वो P के रिलेशन में वेस्ट डायरेक्शन में है। आपका आंसर आ जाएगा वेस्ट। ट्वेल्थ, ट्वेल्थ का आंसर देखें, ट्वेल्थ का आंसर है सी, वेस्ट, राइट सर। तो नेक्स्ट आ जाओ सर क्वेश्चन नंबर 13 पे। देखो क्वेश्चन नंबर 13 क्या कह रहा है, Babu is Rahim's neighbour and his house is 200 metres away in the north west direction. Joseph is Ram, Rahim's neighbor and his house is located 200 meters away in the southwest direction. Gopal is Joseph's neighbor and he stays 200 meters away in the southeast direction. Roy is Gopal's neighbor and his house is located 200 meters away in the northeast direction. Then where is the position of Roy's house in relation to Babu's? ठीक है सर, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आइए करते हैं इसको। Babu is Rahim's neighbor and his house is 200 meters away in the northwest direction. अच्छा, तो सबसे पहले तो मैं यहाँ पर लिखूं क्वेश्चन नंबर 13, ठीक है। यहाँ है, ये है कौन, रहीम, ये है रहीम, और बाबू इसका नेबर है, 200 मीटर नॉर्थ वेस्ट में उसका घर है, ठीक है। तो 200 मीटर नॉर्थ वेस्ट ये हो गया, यहाँ पर है बाबू, ठीक है, यहाँ पर है बाबू। अब देखो आगे क्या कह रहा है, Joseph is Rahim's neighbour and his house is located 200 metres away in the south west direction. Joseph जो है वो रहीम का नेबर है और रहीम की पोजीशन से साउथ वेस्ट में जोसेफ का घर है, तो रहीम की पोजीशन से साउथ वेस्ट में जोसेफ का घर है, ठीक, आगे Gopal is Joseph's neighbour and he stays 200 metres away in the south east direction. Gopal जो है वो जोसेफ का नेबर है और जोसेफ के कनेक्शन में, जोसेफ के रिलेशन में 200 मीटर साउथ ईस्ट में गोपाल का घर है। ठीक है, तो आप लोग देख रहे हो मेरी स्केलिंग हमेशा बराबर हो रही है, 200 मीटर की जो मेरी स्केलिंग है वो हमेशा बराबर हो रही है। ठीक, Roy is Gopal's neighbour and his house is located 200 metres away in the north east direction. अच्छा, रॉय का नेबर है, रॉय जो है वो गोपाल का नेबर है, तो गोपाल से 200 मीटर नॉर्थ ईस्ट यहां पर है रॉय, यहां पर है रॉय। ठीक, 200 मीटर नॉर्थ ईस्ट। आगे, where is the position of Roy's house in relation to Babu's. Roy का घर बाबू की रिलेशन से कौन सी डायरेक्शन में है? साउथ ईस्ट। ठीक है, बाबू का घर यहां पे है, रॉय का घर यहां पर है, तो रॉय का घर बाबू के पॉइंट ऑफ व्यू से साउथ ईस्ट डायरेक्शन में है। ठीक है, तो इसका आंसर हो गया south east. Question number 13, answer is option A. ठीक है, नेक्स्ट कौन सा क्वेश्चन है हमारे पास? क्वेश्चन नंबर 14 है। क्वेश्चन नंबर 14, तो मैं यहां पर पहले लिख देता हूं। देखो, A tourist travels, uh, a tourist drives 10 kilometers west and turns to left and uh, takes a drive of another 4 kilometers. He then drives towards east another 4 kilometers and then turns to his right and drives 5 kilometers. Afterwards, he turns to his left and travels 6 kilometers. In which direction is he from the starting point? तो बहुत ही सिंपल और स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है, आप लोग मेरे से पहले करना शुरू कर दो। पहले तो 10 किलोमीटर ये वेस्ट चला, यहाँ से सपोज चला, तो पहले ये 10 किलोमीटर्स वेस्ट चला। ठीक, पहले ये 10 किलोमीटर्स वेस्ट चला, इसको मैं लिख देता हूँ, ये है 10 किलोमीटर्स। उसके बाद turns to left and takes a drive of another 4 kilometres, ऐसे आ रहा है, लेफ्ट ये होगा, ठीक, तो लेफ्ट लेके ये 4 किलोमीटर्स चला यहाँ पर, तो मैं 4 किलोमीटर्स को, ये तो बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाएगा, 4 किलोमीटर्स में इतना दिखा देता हूँ। ठीक, ये 4 किलोमीटर्स हो गया, 4 किलोमीटर्स। उसके बाद He then drives towards east another 4 kilometers. अच्छा, अब ईस्ट की तरफ चला, ठीक, अभी यहां पर है, यहां से ईस्ट की तरफ चला, तो ईस्ट की तरफ ये होगा और यहां तक आएगा 4 किलोमीटर्स, यहां तक आएगा 4 किलोमीटर्स। उसके बाद and then turns to his right, right and drives 5 kilometers. Okay, अभी ऐसे आ रहा है तो राइट इसका ऐसे होगा, तो नीचे जाएगा ये 5 किलोमीटर्स, यहां तक 4 है और ये आधा 5।
ठीक, ये हो गया 5 kilometres. Afterwards he turns to his left and travels 6 kilometers. अच्छा, अभी ऐसे आ रहा है तो इसका लेफ्ट ऐसे होगा, तो यहां पर आके अब ये 6 किलोमीटर्स तक चला। देखो ये पूरा डिस्टेंस 10 किलोमीटर्स है, यहां तक 4 किलोमीटर्स हो चुका है, यहां तक 4 किलोमीटर्स हो चुका है, तो 6 किलोमीटर्स आपका एग्जैक्टली इस पॉइंट के नीचे आएगा। 6 किलोमीटर्स आपका एग्जैक्टली इस पॉइंट के, इस पॉइंट के नीचे आएगा। अब स्टार्टिंग से कौन सी डायरेक्शन में? एग्जैक्टली साउथ में है, स्टार्टिंग से एग्जैक्टली साउथ में है, तो आंसर हो जाएगा sir option number D, south. Question 14 का है आंसर ऑप्शन नंबर डी। फिर नेक्स्ट आ जाओ सर क्वेश्चन नंबर 19 पे। क्वेश्चन नंबर 19 देखो, A man starts from a point, walks 8 kilometers towards north, turns right, walks 12 kilometers, turns left, walks 7 kilometers, turns and walks 20 kilometers towards south, turns right and walks 12 kilometers. In which direction is he now from his starting point? तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। कल कोई कह रहा था मुझसे कि सर नाइनटीन्थ क्वेश्चन कराइए, आ गए नाइनटीन्थ क्वेश्चन पे। Man starts from a point, पहले यहां पर लिख लें क्वेश्चन 19, ठीक, क्वेश्चन 19 देखो, starts from point walks 8 kilometres towards north, यहां से चला 8 किलोमीटर्स टुवर्ड्स नॉर्थ, तो 1 2 3 4, ठीक है, मैं डिस्टेंस बिटवीन टू लाइंस मान रहा हूं कि वो, अ, 2 किलोमीटर्स है, तो ये ऐसे चला 8 किलोमीटर्स टुवर्ड्स नॉर्थ, फिर turns right and walks 12 kilometres, ठीक, राइट में मुड़ गया, 12 किलोमीटर तक चला, 12 किलोमीटर तक यहाँ पे चला, फिर टर्न्स लेफ्ट वॉक्स 7 किलोमीटर्स, अच्छा लेफ्ट में मुड़ा और 7 किलोमीटर्स चला, लेफ्ट में मुड़ा और 7 किलोमीटर्स चला, तो 1 2 3 और ये आधा, ठीक, अंदाजे से 7 किलोमीटर्स, चार लाइंस तो आपका 8 किलोमीटर्स हो जाएगा, ये आपका 7 किलोमीटर्स, 7 किलोमीटर्स। फिर turns and walks 20 kilometres towards south, अच्छा अब ये टुवर्ड्स साउथ जा रहा है, अब ये टुवर्ड्स साउथ जा रहा है, तो देखो ऐसे जा रहा था, कैसे भी कहीं पर भी जा रहा हो, अगर क्वेश्चन में साफ साफ लिखा है टुवर्ड्स साउथ जा रहा है, मतलब अब ये ऐसे जाएगा, मतलब अब ये नीचे जाएगा, ऐसा टेढ़ा मेढ़ा नहीं जाएगा जैसे मैंने बनाया, लेकिन अभी 20 किलोमीटर्स ये नीचे जाएगा, ठीक है। तो अभी देखो ये यहीं से मुड़ गया, ये यहीं से मुड़ गया और 20 किलोमीटर्स, ठीक है, यहां तक 7 किलोमीटर्स हुए, यहाँ तक और 8 किलोमीटर्स हो गए, तो 7 प्लस 8 कितना होता है 15, तो 2 17 18 19 और ये 20 यहाँ पे। बहुत ही टेढ़ी मेढ़ी लाइन बनी है, कोई बात नहीं, ठीक है, लेकिन I hope you are understanding. यहाँ तक तो 15 किलोमीटर्स हुआ और फिर 16 17 18 19 और ये 20, ठीक है। तो अब यहाँ पर ये आ गया 20 किलोमीटर्स, साउथ में आ गया 20 किलोमीटर्स। फिर turns right and walks 12 kilometres. अब ये अपने राइट में मुड़ा और अब 12 किलोमीटर चल रहा है, ठीक है। अब इसका राइट ऐसे होगा तो ये 12 किलोमीटर चल रहा है, तो ये एग्जैक्टली यहाँ पर आके रुकेगा, ये एग्जैक्टली यहाँ पर आके रुकेगा, क्योंकि देखो ये वाला डिस्टेंस 12 किलोमीटर का है, ये वाला जो डिस्टेंस है वो 12 किलोमीटर्स का है, ठीक। तो ये ऐसे आया और 12 किलोमीटर्स तक चला, फिर रुक गया। In which direction is he from his starting point? Starting point ये है, स्टार्टिंग पॉइंट ये है, एंडिंग पॉइंट ये है, ठीक है। ये अपनी स्टार्टिंग पॉइंट से साउथ डायरेक्शन में है, ये अपनी स्टार्टिंग पॉइंट से साउथ डायरेक्शन में है। आंसर हो जाएगा आपका option number B, question number 19 19 option number B, तो ये हो जाएगा आपका साउथ, ठीक है। I hope uh, ये नाइनटीन्थ क्वेश्चन क्लियर हो चुका है, ठीक है। नेक्स्ट देखो क्वेश्चन नंबर 21, 21 के लिए भी कल शायद किसी ने कहा था। क्वेश्चन 21 देखो, Ashok went 8 kilometre south and turned west and walked 3 kilometer again. He turned north and walked 5 kilometers. He took a final turn to east and walked 3 kilometers. In which direction was Ashok from the starting point? तो क्वेश्चन नंबर 21 मैं इधर लिख देता हूँ, क्वेश्चन 21, ठीक। अब देखो 8 किलोमीटर साउथ, ठीक है, यहां से हम लोग मान लेते हैं 1 2 3 4, 8 किलोमीटर साउथ चला अशोक, ये है इसका स्टार्टिंग पॉइंट, ये इसका स्टार्टिंग पॉइंट और ये है 8 किलोमीटर्स। फिर turned west and walked 3 kilometres, अच्छा वेस्ट ये होता है तो अंदाजे से 3 किलोमीटर्स यहाँ पे चला, 3 किलोमीटर्स वेस्ट चला। फिर again he turned north and walked 5 kilometres, अब नॉर्थ मुड़ा है और 5 किलोमीटर्स चला है, ठीक है। तो नॉर्थ तो ये है, तो 2 4 और यहाँ तक 5, ठीक है, ये हो गया आपका 5 किलोमीटर्स नॉर्थ में। फिर आगे he took a final turn to east and walked 3 kilometres, east मुड़ के 3 किलोमीटर चला है, तो यहां से यहां तक चला है ये 3 किलोमीटर्स, ठीक है। आप लोग देख रहे हो ये वाला डिस्टेंस 3 किलोमीटर्स है, तो अब ये 3 किलोमीटर्स आके एग्जैक्टली यहां पर बंद होगा, ठीक है, अभी एग्जैक्टली यहां पर बंद होगा। कुछ और भी लिखा है, in which direction was Ashok from the starting point. तो सर स्टार्टिंग पॉइंट आपकी ये है, एंडिंग पॉइंट आपका ये है, तो he is in the south direction. ठीक है, he is in the south direction. This is your starting point, this is your end point, तो ये साउथ डायरेक्शन में है। क्वेश्चन नंबर 21 का आंसर होगा ऑप्शन डी। क्वेश्चन 21 का आंसर है ऑप्शन डी। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 34 देखो, क्वेश्चन 34। ठीक, Lakshman went 15 kilometers to north, then he turned west and covered 10 kilometers, then he turned south and covered 5 kilometers, finally turning to east he covered 10 kilometers. In which direction is he from his house? ठीक है सर, तो अब क्वेश्चन 34, 15 kilometers to north, ठीक, 15 kilometers to north, दो दो मान लेते हैं, तो 2 4 6 8 10 12, अरे कुछ ज़्यादा ही हो गया, 15 किलोमीटर्स ना, चलो ठीक है, 3 3 मान लेते हैं, 3 3 मान लेते हैं, राइट। तो 3 2 ज़ 6, 3 3 ज़ 9, 3 4 ज़ 12, 3 5 ज़ 15, ये ठीक है, मतलब इस पॉइंट से इस पॉइंट का डिफरेंस मैंने 3 किलोमीटर्स माना है। ठीक, तो ये मेरा हो गया 15 किलोमीटर्स, ये है स्टार्टिंग पॉइंट, ये है सर स्टार्टिंग पॉइंट। ठीक है, 15 kilometres north, then he turned west and covered 10 kilometres. ठीक है, 10 किलोमीटर्स वेस्ट में चला, फिर then he turned south and covered 5 kilometres, okay ठीक, तो 3 4 5 कहीं इधर आएगा, ये साउथ में 5 किलोमीटर्स चला, साउथ था ना ये, then he turned south and covered 5 kilometres. ठीक है, तो this is 5 kilometres, this is 5 kilometres. फिर आगे finally turning to east he covered 10 kilometres. ठीक है भाई, फाइनली ये ईस्ट की तरफ मुड़ा और यहाँ पर आके रुक गया, फाइनली ये यहाँ पर आके रुक गया, ये है इसका एंडिंग पॉइंट, ये है इसका ending point. In which direction is he from his house? ये स्टार्टिंग पॉइंट है, ये एंडिंग पॉइंट है, तो ये अपने हाउस से नॉर्थ डायरेक्शन में है, ये अपने हाउस से नॉर्थ डायरेक्शन में है। 34 का आंसर ऑप्शन सी। ठीक सर, अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर 4 पे। क्वेश्चन नंबर 4 देखो कहां गया, ये रहा question 4 C. Arun started from point A and walked 10 kilometers east to point B, then turned to north and walked 3 kilometers to point C, then turned west, walked 12 kilometers to point D, then again turned south, walked 3 kilometers to point E. In which direction is he from his starting point? Straight point नहीं होगा, starting point होगा। चलो क्वेश्चन नंबर 4 देखते हैं, नेक्स्ट पेज पे करता हूँ। क्वेश्चन Four. I hope अब आप लोगों को भी मजा आ रहा है, साथ साथ करते जा रहे हो, इनफैक्ट मेरे से जल्दी ही कर रहे हो। Arun started from point A, walk 10 kilometres east. अच्छा, ये है पॉइंट ए, ये है पॉइंट ए, यहां से 10 किलोमीटर्स ईस्ट, ठीक, 10 kilometres east to point B, यही है ना। Then turn to north and walk 3 kilometres to point C, ठीक है, तो 3 किलोमीटर्स मान लेते हैं यहां तक है, 3 किलोमीटर्स, और ये पॉइंट है आपका C. Then turn west, walk 12 kilometres to point D. Okay, west मोड़ के 12 किलोमीटर चला है, तो देखो यहाँ तक तो 10 किलोमीटर है, थोड़ा सा और आगे ये 12 किलोमीटर्स हो गए आपके, थोड़ा सा और आगे, ठीक है, तो ये हो गए आपके 12 किलोमीटर्स पॉइंट डी। आगे then again turn south and walk 3 kilometres to point E. South मुड़ के 3 किलोमीटर चला है, अब साउथ मुड़ के 3 किलोमीटर्स चला है, ठीक, 3 किलोमीटर्स। यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस 3 किलोमीटर्स है, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस 3 किलोमीटर्स है, ठीक। ये क्या है, point E, point E. In which direction is he from a starting point? तो स्टार्टिंग पॉइंट तो ये है, एंडिंग पॉइंट ये है, तो ये स्टार्टिंग पॉइंट से वेस्ट डायरेक्शन में है, ये स्टार्टिंग पॉइंट से वेस्ट डायरेक्शन में है। क्वेश्चन नंबर 4 का आंसर होगा सी, ठीक है सर, क्वेश्चन 4 का answer C. Next question number 43 पे आओ, ये चलो ये होमवर्क में कर लेना, क्वेश्चन 43, 48, 49 और 8 ये होमवर्क में कर लेना, ठीक है। आपके होमवर्क हैं, आपके होमवर्क क्वेश्चंस हैं, क्वेश्चंस 43, 48, 49 और क्वेश्चन नंबर 8, ठीक है। 43, 48, 49 और 8 ये क्वेश्चंस आपके होमवर्क में हैं, सिमिलर टाइप के क्वेश्चंस हैं, हो जाएंगे। दोनों कैटेगरीज, दोनों सब कैटेगरीज हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं, ठीक है। दो कैटेगरीज, पहली कैटेगरी कौन सी थी, in which direction is he facing now. दूसरी कैटेगरी कौन सी है, in which, in which direction is he from a starting point, ठीक है। सब कैटेगरी 1 जिसमें डिस्टेंसेस नहीं दिए रहते हैं, सब कैटेगरी 2 जिसमें डिस्टेंसेस भी दिए रहते हैं, ठीक है। तो जो दो मेजर कैटेगरीज के क्वेश्चंस जो हमारे एग्जाम्स में आते हैं वो हम कंप्लीट कर चुके हैं। I am sure ये बिल्कुल डिफिकल्ट नहीं था, मुझे कमेंट्स में बताओ कि डिफिकल्ट था या नहीं था। नहीं था, गुड। अब हम लोग चलते हैं थोड़े से मिसलेनियस क्वेश्चंस के ऊपर। तो नेक्स्ट पेज से मैं स्टार्ट करता हूं। कैटेगरी 3, ये आपके सन से रिलेटेड क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है। कैटेगरी 3 जो है वो आपके सन से रिलेटेड क्वेश्चंस होते हैं। बहुत सिंपल है, इसमें सिर्फ इतनी सी बात याद रखनी है जो हम लोगों को बचपन से सिखाई जा रही है कि बेटा sun rises in the east and sets in the, comment में बताओ, west. Yes, sun rises in the east and sets in the west, sun rises in the east, sets in the west. इतना अगर हम लोगों के दिमाग में बैठा हुआ है तो बस हमसे ये वाले क्वेश्चंस बहुत आराम से हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 16 पे आओ।
Question number 16 देखो, कहाँ है क्वेश्चन 16? ये रहा। ओहो, one evening Raja started to walk towards the sun. अब बताओ इवनिंग में सन कौन सी डायरेक्शन में होगा? इवनिंग में तो सन सेट कर रहा होगा ना, इवनिंग में sun would be about to set और sun sets in the west. तो शाम को जब राजा ने सूरज की तरफ चलना शुरू किया तो राजा कौन सी डायरेक्शन में चल रहा है? राजा वेस्ट में चल रहा है। काम खत्म, इसके आगे same. After walking a while, he turned to his right, again to his right. After walking a while, he again turned to his right. In which direction is he facing? क्या ये आप खुद से कर सकते हो? यस, खुद से कर सकते हो, लेकिन चलो एक क्वेश्चन मैं करके दिखा देता हूं। क्वेश्चन 16, क्वेश्चन 16 देखो, राजा ने शाम को वेस्ट में चलना शुरू किया, ठीक है, राजा ने शाम को वेस्ट में चलना शुरू किया, ये आया राजा वेस्ट में, ठीक। उसके बाद after walking a while he turn to his right, ठीक है, ये अपने राइट में मुड़ गया, ऐसे आ रहा है राइट में ऐसा होगा, ठीक, ये ऐसे मुड़ गया। फिर and again to his right, and again to his right, तो अब ये ऐसे मुड़ जाएगा, ठीक। After walking while he again turn right, अब अगेन टर्न राइट तो ये ऐसे मुड़ जाएगा, ठीक। In which direction is he facing? He is facing the south direction. अरे he is facing the south direction, he is facing the south direction. Question number 16 का आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। 16 का आंसर है ऑप्शन ए। एक तो सर ये इतना गंदा हो चुका है, कोई बात नहीं। 16 का आंसर है option number A. Was it simple? नहीं, ठीक। नेक्स्ट है हमारे पास क्वेश्चन नंबर कहाँ गया, कहाँ गया, 20। क्वेश्चन नंबर 20 देखो, याद थोड़ी रहता है कि किसके बाद कौन सा क्वेश्चन कराना है, लिख के रखा हुआ है बगल में, ठीक। क्वेश्चन नंबर 20 ये देखो, अब यहां पर मजा आएगा, सिंपल है। Daily in the morning the shadow of Gol Gumbaz falls on Bara Kaman and in the evening the shadow of Bara Kaman falls on Gol Gumbaz exactly. So in which direction is Gol Gumbaz to Bara Kaman? वाह क्या बात है। क्वेश्चन 20 देखो, क्वेश्चन 20 क्या कह रहा है? Daily in the morning the shadow of Gol Gumbaz falls on Bara Kaman. Suppose यहां पर गोल गुंबज है, यहां पर गोल गुंबज है, ठीक है। अब अगर इसकी शैडो यहां पर ये गोल गुंबज है, ठीक है, ये गोल गुंबज है, जो भी है ये पता नहीं टावर है क्या है, जो भी है ये, ठीक है। तो यहां पर सपोज ये गोल गुंबज है, इसकी शैडो, इसकी शैडो यहां पर पड़ती है, इसकी शैडो यहां पर पड़ती है और यहां है आपका बारह कमान, ठीक है। तो इसकी शैडो यहां पर क्यों पड़ेगी? इसकी शैडो यहां पर इसलिए पड़ेगी क्योंकि यहां पर कहीं पर सन होगा, ठीक है, क्योंकि यहां कहीं पर सन होगा। एक तो ये पूरा डायग्राम इसको थोड़ा सा नीचे कर दें, ठीक, यहां कहीं सन होगा तभी जाके ये अपनी रेज इसके ऊपर डालेगा और इसकी शैडो उठ के यहां पर बारह कमान के पास आएगी। ये सुबह सुबह हो रहा है, ठीक। अब शाम को सूर्य महोदय इधर आ गए, शाम को हमारे जो सूर्य देव हैं वो इधर आ गए और इन्होंने बारह कमान पे अपनी रेस फेंकनी शुरू की, जिससे बारह कमान की शैडो इधर पड़ी गोल गुंबज के ऊपर, ठीक है। इतनी खराब ड्राइंग है सर आपकी, हाँ यार कोई बात नहीं। बारह कमान की शैडो पड़ी इधर गोल गुंबज पे, ठीक है, मतलब गोल गुंबज जो है वो ईस्ट डायरेक्शन में है और बारह कमान आपका वेस्ट डायरेक्शन में है। सीधी बात है, क्योंकि सुबह सुबह गोल गुंबज की शैडो पड़ रही है बारह कमान पे, सुबह सुबह सन यहां पर है, सुबह सुबह सन यहां है, मतलब गोल गुंबज ईस्ट डायरेक्शन में, क्योंकि sun rises in the east. ठीक, क्वेश्चन ने क्या पूछा है? So in which direction is Gol Gumbaz to Bara Kaman? Gol Gumbaz ये है, बारह कमान ये है, तो Gol Gumbaz in the is in the east direction in relation to Bara Kaman. Gol Gumbaz is in the east direction in relation to Bara Kaman. 20 का आंसर है ऑप्शन नंबर ए, 20 का आंसर है ऑप्शन नंबर ए। ठीक, इसके बाद क्वेश्चन नंबर 33 देखो, क्वेश्चन 33 देखो। If Mohan sees the rising sun behind the temple and setting sun behind the railway station from his house, what is the direction of the temple from the railway station? बिल्कुल वैसे ही है गोल गुंबज बारह कमान वाला, ठीक है। Rising sun behind the temple, sun rises in the east, मंदिर के पीछे देखता है सूरज को, तो मन, मतलब मंदिर जो है वो ईस्ट डायरेक्शन में है, ठीक है। Setting sun behind the railway station, sun sets in the west, तो रेलवे स्टेशन के पीछे छुपता है सन, तो रेलवे स्टेशन वेस्ट डायरेक्शन में है। What is the direction of temple from the railway station? Railway station west में है, टेम्पल ईस्ट में है, आंसर आपका ईस्ट है। 33 का आंसर है ऑप्शन नंबर सी ईस्ट। ठीक, कोई डायग्राम बनाने की भी जरूरत नहीं पड़ी, आराम से हो गया। But I, I won't, uh, advise you to do this orally. वैसे ये सन वाले क्वेश्चंस तो फिर भी आसान होते हैं, लेकिन बाकी जो क्वेश्चंस होते हैं उसमें आप लोग ये मत सोचना कि नहीं नहीं मेरा तो बिना डायग्राम बनाए हो जाता है, ठीक है, थोड़ा सा रिस्की हो जाता है प्रोपोजिशन। बाकी तो I am sure आप लोग बहुत इंटेलिजेंट हो और बिना डायग्राम बनाए आंसर कर सकते हो, but still I would advise you to draw the diagram. Next question number 36 देखो। I started walking down a road in the morning facing the sun, मतलब मैंने ईस्ट की डायरेक्शन में चलना शुरू किया। In the morning sun rises in the east, और मैंने अगर सन की डायरेक्शन में चलना शुरू किया मतलब in the morning I started walking towards east. After walking for some time I turn to my left, then I turn to my right, in which direction was I going then? ये भी आप लोग खुद से कर सकते हो, इसको मुझे कराने की कोई जरूरत नहीं है। बस इतना ध्यान देने वाली बात है कि when in the morning I am walking facing the sun, then I am starting walking towards the east. ठीक है, जो सन वाली कैटेगरी का सबसे पहला क्वेश्चन हम लोगों ने किया था, वहां पर मैंने शाम को सन की तरफ चलना शुरू किया था, तो I started walking in the west direction. यहां पर I am walking in the east direction. Next question number 42।
Question 42 देखो, a man starts his journey facing the sun early morning, मतलब ईस्ट डायरेक्शन में चलना शुरू किया। He then turns right and walks 2 kilometers, he then walks 3 kilometers after turning right again, which is the direction he is facing now? आप अपने आप से कर सकते हो, ठीक है। इस टाइप के क्वेश्चंस कल हम लोगों ने बहुत सारे किए हैं, ठीक। तो he started walking in the east direction. Next question number 51 पे आओ। Raman starts walking in the morning facing the sun. Again he started walking in the east direction. After some time he turned to left. Later again he turned his left. At what direction is Raman, uh, Raman moving now? ये भी आप लोग बहुत आराम से कर सकते हो, ठीक है। तो सन से रिलेटेड जितने भी हमारे पास क्वेश्चंस थे इंस्टीट्यूट के स्टडी मटेरियल में, वो भी सारे खत्म हो चुके हैं, राइट right? तो इतने कम क्वेश्चंस थे सन वाले, इसलिए मैंने उसको कैटेगरी 3 में मिसलेनियस बोल रहा था मैं। चलो अब हमारे पास सिर्फ 2 क्वेश्चंस बचे हैं और ये क्वेश्चंस सभी को बहुत कंफ्यूज करते हैं, लेकिन आपको आज के बाद से कंफ्यूज करना ये 2 क्वेश्चंस बंद कर देंगे। कैन यू इमेजिन, 2 दिन के अंदर अंदर हमने इंस्टीट्यूट की बुक में से एक चैप्टर के सारे क्वेश्चंस कंप्लीट कर लिए हैं, right? And I am sure आपने बहुत कॉन्फिडेंटली कंप्लीट किए हैं। ऐसा नहीं है कि हाँ ठीक है काम चलाओ कंप्लीट कर लिया। I was looking at the comments yesterday और आई एम श्योर अभी भी कमेंट्स बहुत अच्छे आ रहे होंगे। I am pre recording this lecture तो I am not sure comments कैसे आ रहे हैं, लेकिन ठीक है, ठीक। तो I am sure you guys are confident. अब आ जाओ आप लोग क्वेश्चन नंबर 22 पे और क्वेश्चन नंबर 24 पे। पहले हम लोग क्वेश्चन नंबर 22 करेंगे। आई एम श्योर इसकी भी काफी क्वेरीज आ रही थी कल। तो क्वेश्चन नंबर 22 देखिए सर, क्वेश्चन नंबर 22 देखिए, मैं पहले यहां पर इसको लिख देता हूं। ये आपकी कैटेगरी 4 है, ये आपकी कैटेगरी 4 है और ये है हेड स्टैंड, ये है हेड स्टैंड, ठीक। देखो, if X stands on his head with his face towards south, to which direction will his left hand point? Oh my God. If X stands on his head with his face towards south, to which direction will his left hand point? Sir, बहुत दिक्कत है, समझ में नहीं आ रहा है। Question number 22, sir suspense create करना बंद करो, जल्दी बताओ। जल्दी बताने के लिए मुझे आपको ये आदमी दिखाना पड़ेगा, जल्दी बताने के लिए मुझे आपको ये आदमी दिखाना पड़ेगा जो कि अपने सर के बल खड़ा हुआ है, ठीक है। ये आदमी अपने सर के बल खड़ा हुआ है। अब आप लोग देखिए, इसका फेस साउथ की तरफ है। इसका ये जो फेस है, इसका ये जो फेस है, पता नहीं आप लोगों को दिख रहा है या नहीं दिख रहा है। अब इसका ये जो फेस है ये साउथ की तरफ है, मतलब इसका जो बैक है वो नॉर्थ की तरफ है। इसका फेस अगर साउथ की तरफ है मतलब इसकी बैक नॉर्थ की तरफ है। तो आप इमेजिन करो ये स्क्रीन के सामने, जो स्क्रीन के सामने वाला एरिया है, थ्री डी में इमेजिन करना होगा इसको, ठीक है। You can see a man standing on your screen. आप स्क्रीन से लेकर आपकी डायरेक्शन ये साउथ है, तो स्क्रीन के अंदर की डायरेक्शन नॉर्थ होगी, स्क्रीन के अंदर की डायरेक्शन नॉर्थ होगी, तो ये वाली डायरेक्शन ईस्ट होगी और ये वाली डायरेक्शन वेस्ट होगी।
ठीक है, स्क्रीन के अंदर नॉर्थ, स्क्रीन से बाहर साउथ, तो ये वाली डायरेक्शन, ये डायरेक्शन ईस्ट और ये वाली डायरेक्शन वेस्ट, राइट। अब देखो पूछा क्या है, इसका लेफ्ट हैंड कहां पर पॉइंट कर रहा है, इसका लेफ्ट हैंड कहां पे पॉइंट कर रहा है। तो सर अब आप बताओ, ये इसका राइट हैंड है, ये इसका राइट हैंड है, ये इसका लेफ्ट हैंड है, इसका लेफ्ट हैंड वेस्ट में पॉइंट कर रहा है, इसका लेफ्ट हैंड वेस्ट में पॉइंट कर रहा है। क्या ये क्वेश्चन डिफिकल्ट था? नहीं, डिफिकल्ट बिल्कुल नहीं था। हम लोग बस इमेजिन नहीं कर पाते कि यार सर के बल अगर इंसान खड़ा है तो उसका फेस और उसके हाथ की पोजीशन बदल जाती है, सब कुछ डिफरेंट हो जाता है। ठीक है, एक बार फिर से जल्दी से मैं इसको बताता हूं। देखो इस इंसान का जो फेस है, इस इंसान का ये जो फेस है ये साउथ की डायरेक्शन में है, ठीक, इसका फेस आपकी डायरेक्शन में है, तो आप सोचो कि स्क्रीन से आपकी तरफ का जो डिस्टेंस है वो है साउथ। अगर स्क्रीन से आपकी तरफ का डिस्टेंस साउथ है, मतलब स्क्रीन के अंदर जो जा रहा है वो नॉर्थ है, ठीक है, तो इधर जो है वो ईस्ट है और इधर जो है वो वेस्ट है, राइट। अब इसने पूछा है कि इसका लेफ्ट हैंड कौन सी डायरेक्शन में पॉइंट कर रहा है, तो देखो ये इसका राइट हैंड है, ये इसका लेफ्ट हैंड है, इसका लेफ्ट हैंड साउथ डायरेक्शन में पॉइंट कर रहा है, तो आंसर हो जाएगा आपका option number D, this is south. तो क्वेश्चन नंबर 22, क्वेश्चन नंबर 22, क्वेश्चन नंबर 22 का आंसर है, अच्छा साउथ कहां बोल रहा हूं, वेस्ट बोल रहा हूं, वेस्ट है, ठीक है, पता नहीं क्यों साउथ साउथ बोल रहा हूं, ठीक है। लेफ्ट हैंड इसका वेस्ट डायरेक्शन में पॉइंट कर रहा है, तो क्वेश्चन 22 का आंसर है option number B, question 22 का आंसर है ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। ये वाला हेड स्टैंड का क्वेश्चन हो गया। अब क्वेश्चन 24 पे आते हैं। क्वेश्चन 24 देखो, क्वेश्चन 24 देखो, If A stands on his head with his face towards north, अच्छा अभी इसका फेस साउथ की तरफ था, अब इसका फेस नॉर्थ की तरफ है, ठीक। In which direction will his left hand point, in which direction will his left hand point. तो एक बार फिर से हम इन महोदय को बुलाते हैं अपने स्क्रीन पे, एक बार फिर से हम इन महोदय को अपने स्क्रीन पे बुलाते हैं, और अब इसका जो फेस है, अब आप इमेजिन करो कि स्क्रीन से आपकी तरफ का जो डिस्टेंस है वो, वो जो डायरेक्शन है वो है नॉर्थ, तो उधर है साउथ, ठीक है, स्क्रीन के अंदर साउथ है और इधर नॉर्थ है। अगर इधर नॉर्थ है तो इधर ईस्ट होगी और इधर वेस्ट होगी। सर ये हम लोगों को थोड़ा सा कम समझ में आ रहा है, मैं कोशिश करता हूं इसको थोड़ा और समझाते हैं। कंपस महोदय आइए वापस, कहां गए कंपस महोदय? कंपस महोदय आइए वापस, क्या आप कुछ कर सकते हैं कंपस महोदय? ठीक है, देखो अगर अब मैं कह रहा हूं कि इसका जो फेस है वो नॉर्थ की तरफ है, ये देखो, ठीक है, इसका फेस नॉर्थ की तरफ है, मतलब आपकी तरफ नॉर्थ है, अंदर की तरफ साउथ है। तो देखो ईस्ट इधर हो गया, ईस्ट इधर हो गया और वेस्ट इधर हो गया। कंपास की डायरेक्शन पलट दी। अभी तक जो हम लोग पहले बात कर रहे थे, जो हम लोग पहले बात करते थे, उसमें नॉर्थ आगे था, साउथ आपकी तरफ था, तो ईस्ट राइट में था, अरे भैया चल जाओ, ईस्ट राइट में था और वेस्ट लेफ्ट में था, ठीक है। लेकिन अब अगर हमने डायरेक्शंस बदल दी, जहां पर नॉर्थ था वहां साउथ आ गया, जहां साउथ था वहां नॉर्थ आ गया, तो सर ईस्ट अब इधर हो गया और वेस्ट अब इधर हो गया, ठीक है। तो यही बात है, यहां पर ईस्ट हो गया और यहां पर वेस्ट हो गया, ये राइट हैंड है, ये लेफ्ट हैंड है, तो अब इसका लेफ्ट हैंड ईस्ट डायरेक्शन में पॉइंट कर रहा है, अब इसका लेफ्ट हैंड ईस्ट डायरेक्शन में पॉइंट कर रहा है। तो ट्वेंटी फोर्थ का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ट्वेंटी फोर्थ का आंसर है option number C. Sir congratulations, अपने लिए तालियां बजाओ, आपने दो दिन के अंदर अंदर एक चैप्टर कंप्लीट कर दिया। एग्जाम में आपके चार या पांच मार्क्स तो पक्के हो गए, समझो चार या पांच नंबर आपके पक्के हो गए, ठीक है। तो बस आज के लिए यहां पर खत्म करते हैं। बहुत मजा आ रहा है मुझे आप लोगों को पढ़ा के, आप लोगों के कमेंट्स बहुत एनकरेजिंग हैं, बहुत बहुत thank you. और अब मैं आप लोगों से परसों मिलूंगा Monday with a new topic. कौन सा टॉपिक होगा उसी दिन डिस्क्लोज करूंगा, ठीक है सर। तो गुड बाय, टेक केयर, स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए, मास्क लगाइए, हाथ वाथ धोइए, सब कुछ करिए। कोरोना वायरस से अपने आप को ब-, बचाने के लिए हम लोगों को ये पूरा देश लड़ रहा है, लेकिन याद रहे हमें बीमारी से लड़ना है, बीमार से नहीं। और जो भी आप लोग फोन पे सुनते रहते हो। I see you guys day after tomorrow. Take care, good bye, enjoy your Sunday, bye.